हेलो, मैं Geeta Negi Geeta Negi ki Duniya में आपका स्वागत है। दोस्तों, कनेर प्लांट जो कि बहुत हार्डी प्लांट होता है, अब उसको केयर करने का टाइम आ चुका है। उसकी जितनी डेड स्टेम है उसको काट दीजिए। उसकी हार्ड प्रूनिंग भी आप कर सकते हो। मैं ये इसकी हार्ड प्रूनिंग जनवरी में कर चुकी थी तो उसमें नई शूट आनी भी शुरू हो गई थी। तो अगर अभी भी टाइम है, आप उसकी हार्ड प्रूनिंग कर सकते हो। वो प्रूनिंग करने से एक फ़ायदा होता है कि नई स्टेम आती है और उसी नई स्टेम में इसके फूल भी लगते हैं। तो ये जो करना तो बहुत ज़रूरी है। और सबसे बड़ा काम है इसका खाद देने का काम। चार पाँच इंच की इसकी मिट्टी निकाल दीजिए और क्योंकि ये पूरे दो तीन महीने बिना खाद के रहे हैं, इनको अब बहुत ही नीड है fertilizer की। अगर इस टाइम आपने इसका केयर नहीं की, इसको अच्छे से फर्टिलाइज़र नहीं किया तो ये फूल भी नहीं देंगे और शायद सर्वाइव भी ना कर पाए, क्योंकि ये है, जितने भी फूल के प्लांट होते हैं, हैवी फीडर प्लांट होते हैं, इनको टाइम टाइम पे fertilizer की ज़रूरत पड़ती है। तो मैंने एक पूरा चार इंच की इसकी मिट्टी निकाल चुकी हूँ और एक कॉम्बिनेशन ये देखिए कनेर का मैंने कटिंग की थी तो इसकी नई नई शूट आ चुकी हैं। और एक जगह तो बड्स भी इसकी बन रही थी और वो बड्स भी फूल में तभी कन्वर्ट होंगी जब मैं इसको अच्छे से खाद दूँगी, नहीं तो वो बड भी वहीं पे मुरझा जाएँगी। तो ये राइट टाइम है इसको खाद देने का। ये खाद है मेरी, देखिए चार पांच चीज़ों का कॉम्बिनेशन है। इसमें है vermi compost, kitchen waste compost, गोबर खाद एंड नीम खली एंड बोन मील। ये इन चीज़ों को मिक्स करके मैंने एक बोरे में भरा हुआ है और जब जब जिस प्लांट में मुझे डालना है मैं उसको निकाल के यूज़ कर लेती हूँ। तो आप भी जल्दी फटाफट फरवरी या मार्च, पंद्रह मार्च तक ये काम कंप्लीट कर लीजिए अपने पौधों में। तो देखिए आपको भर भर के फूल मिलेंगे और आपका गार्डन फूलों से भरा हुआ मिलेगा। कनेर के फूल तो कम से कम मई जून तक फूल देते हैं भरी गर्मी में। और बड़ा हार्डी प्लांट है, कम पानी में भी ये चल जाता है। अगर एक दो दिन आप बड़ी हाई गर्मी में भी अगर इसको पानी नहीं दोगे तो चलेगा। आपको मेरी इन्फॉर्मेशन कैसी लगी, ज़रा भी इन्फॉर्मेटिव लगी तो मेरे फ़ोन वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें।